Hey guys, welcome back to my channel, मेरा नाम है अक्षे और आप देख रहे हैं Crick and Tricks तो आज की जो हमारी वीडियो का टोपिक है वो है कैसे बता लगाए कि बैट इंग्लिश विलो है या कश्मीरी विलो क्योंकि काफी सारे लोगों को इसके बारे में नौलेज नहीं होती और शोप की पर इसी बात का फाइदा उठा के हमें पागल भी बना देते हैं तो मैं आप लोगों के साथ 5 पॉइंट शेयर करूँ है जिससे आप लोगों को पता चलताएगा कि बैट इंग्लिश विलो है या कश्मीरी विलो और अगर आप लोगों को जानना है तो इस वीडियो को एंट तक जरूर देखना तो हमारा जो फर्स पॉइंट है वो है ग्रेंज और अगर आप इंग्लिश विलो बैट की ग्रेंज को ध्यान से देखोगे तो उसकी ग्रेंज आपको बहुत ज्यादा स्रेट और क्लियर दि अगर आप लोगों ने नोटिस किया हो तो इंग्लिश विलो बैट काफी लाइट वेट होते हैं कंपेर टू कश्मीरी विलो क्रिकेट बैट जैसे अगर आप लोग एक इंग्लिश विलो बैट लेते हो और उसका एज है 45 mm का तो वह बैट का वेट आपको पड़ेगा 1160 ग् होती है वह जो इंग्लिश विलो बैट की उड़ेंग द होती है वह आपको ऑफ कलर में दिखेस और कश्मीरी विलो बैट रहते हैं जLa 미 ट्रेंट में फे कोई क्रिम नहीं चड़ा हैती वह उतक त Кप घे तो लिग और शाय बड़ान कन में बां संब्वाद आता है बटम बा ज्यादा दूर जाती है और कश्मीरी विलो बैट पे दबाव पड़ते हैं पर उसका सिर्फ मिटल अच्छा होता है पर जो कि इंग्लिश विलो क्रिकेट बैट होते है उसका बोटम भी काफी अच्छा होता है तो हमारा फिफ पॉइंट है मोईसर इंग्लिश विलो बैट में मोईसर जादा होता है कश्मीरी विलो बैट से अब मोईसर से क्या होता है मोईसर से आपकी बैट की जो बुड होती है वो जल्दी सूखती नहीं है तो अगर आपके बैट की बुड जल्दी सूख जाती है तो उसके फटने के चांस जादा हो जाता है वो जल्दी फट जाता तो English Willow Bat पे ज्यादा मोईस्टर होता है जिससे उसकी लगकड जल्दी सूखे ना और कश्मीरी विलो बैट पे भी मोईस्टर होता है पर उस पे इतना मोईस्टर नहीं होता तो जब भी अगर आप वैसे कश्मीरी विलो क्रिकिट बैट ले रहे हो तो एक चीज का ध्यान रख तो यार यह थे मेरे 5 पॉइंट जिससे आपको पता लग सके कि बैट English विलो या कश्मीरी विलो आई होप यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर देना मैं मिलता है आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाइए